विंटर सीज़न में अगर स्किन की अच्छे से देखभाल की जाए तो हमारी स्किन भी बहुत ही हेल्दी रह सकती है। विंटर में हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने लगती है और ड्राई होने लगती है। तो आज ऐसा ऐसा ही एक फेस मास्क मैं आपके लिए लेके आई हूँ, जो विंटर सीज़न में भी हमारी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग रखेगा। तो चलिए देखते हैं इसको बनाते कैसे हैं। इसको बनाने के लिए हमें घर के ही इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है चने की दाल का आटा, यानी कि बेसन। तो एक चमची यहाँ पर हमने बेसन लिया है और उसमें हम डालेंगे चुटकी भरकर हल्दी पाउडर। तो आप अपने फेस के अकॉर्डिंग इसको ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने कस्तूरी हल्दी का इस्तेमाल किया है। एक चम्मच भरकर हमें यहाँ पर लेना है रॉ मिल्क, यानी कि कच्चा दूध। तो आपको पेस्ट बनाने के लिए जितनी क्वांटिटी लगती है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी एक चम्मच भरकर शहद, यानी कि हनी। तो यहाँ पर मैंने डाबर का हनी यूज़ किया है। आप कोई भी ब्रांड का हनी ले सकते हो या फिर आपकी स्किन को जो भी सूट करता है आप वो हनी ले सकते हो। उसके बाद हमें सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लेना है। जब तक ये अच्छा स्मूथ पेस्ट नहीं बन जाता तब तक इसको मिला लेना है। बेसन का फेस पैक हो या फेस मास्क हो, वो हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। ये हमारे स्किन में जाके गहराई से डेड स्किन को क्लीन करता है और जो हमारे डार्क स्पॉट वगैरह हो जाते हैं उसको भी ये क्लीन करने में हमारी हेल्प करता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक स्मूथ सा पेस्ट बन के रेडी हो गया है। अब इसको हमें फेस पे अप्लाई करना है। और एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि बेसन सर्दियों में हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। सर्दियों में हमारे स्किन में जो पोर्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो बेसन का फेस में फेस मास्क या फिर फेस पैक आप लगाते हो तो वो हमारे स्किन में जाके सारे पोर्स को ओपन करता है और पोर्स में जो गंदगी होती है उसको साफ़ करता है और हमारे स्किन पे एक नेचुरली ग्लो लाता है। तो चलिए इसको चेहरे पे अप्लाई करते हैं। कोई भी चीज़ फेस पे अप्लाई करने से पहले हमें फेस को अच्छे से वॉश करना होता है। तो यहाँ पर मैंने फेस वॉश पहले से ही अपने चेहरे को कर लिया है। अब उसके बाद हमने जो मास्क बनाया था वो हम फेस पे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर चेहरे से लेके नेक तक हम इसको अप्लाई कर लेते हैं। आपको पतला चाहिए तो आप उस हिसाब से लगा सकते हो या फिर अगर आपको थोड़ा गाढ़ा पैक लगाना है तो आप उस हिसाब से अपने फेस पे इसको लगा लीजिए। तो चलिए मैं भी इसको फटाफट लगा लेती हूँ। एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि इसमें हमने हनी का इस्तेमाल किया है। हनी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। हनी में बहुत सारे गुण मौजूद होते हैं जो हमारी स्किन को हेल्दी रखने में और हमारी स्किन पे ग्लो लाने में हमारी हेल्प करते हैं। अगर आप की स्किन बहुत ही ज़्यादा डल, डैमेज और बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो विंटर सीजन में ये फेस मास्क आप एक से दो बार वीक में लगा सकते हो। ये पूरी तरह से नेचुरली है, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और इसमें जो हमने हल्दी ऐड की है वो अगर आप चाहें तो कस्तूरी हल्दी यूज़ कर सकते हैं। मैं कस्तूरी हल्दी यूज़ करती हूँ, मैं किचन वाली हल्दी नहीं लगाती हूँ। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है, इसीलिए कभी भी अगर आप फेस पे पैक अप्लाई करते हो या फिर फेस मास्क अप्लाई करते हो तो आपको हल्दी वाला पैक आपको कस्तूरी हल्दी से ही बनाना है और उसके बाद ही आप फेस पे इसको अप्लाई करें। तो देखिए यहाँ पर पूरे फेस पे मैंने पैक को लगा लिया है। अब इसको हमें पंद्रह से बीस मिनट तक, जब तक ये सूख नहीं जाता है तब तक के लिए इसको छोड़ देना है। तो चलिए इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं और मिलते हैं पंद्रह मिनट के बाद। तो देखिए फाइनली हमारा पैक सूख गया है और ये हमारे हाथों में भी नहीं लग रहा है। तो देखिए मैं आपको उसको हाथ से निकाल के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हो मेरे हाथ पे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। अब इसको हमें नॉर्मल पानी से या फिर गुनगुने पानी से वॉश कर लेना है। विंटर का टाइम है तो हम अपने फेस को थोड़े गुनगुने पानी से ही वॉश करेंगे। तो देखिए यहाँ पर वॉश करके भी मैं आ गई हूँ। आप देख सकते हो फेस पैक लगाने के बाद आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलने वाला है। तो उसके बाद आप फेस को ऐसे ही नहीं छोड़ें, फेस पे कोई भी आप मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो या फिर नाइट क्रीम लगा सकते हो। अगर नाइट में फेस पैक लगाते हो या मास्क लगाते हो तो नाइट में आप उसको कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा जेल लिया है, पतंजलि का एलोवेरा जेल यहाँ पर मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी और लगाने के बाद मैं एक से दो सेकंड तक अच्छे से फेस पे मसाज करूँगी और उसको ओवरनाइट तक छोड़ दूँगी। सो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे मसाज भी कंप्लीट हो गई है। I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ सके। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक नेक्स्ट वीडियो में न्यू व्लॉग के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।